नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की रोसुनोवा सीवी कैपसूल का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है रोसुनोवा सीवी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे कि रोसुनोवा सीवी कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए रोसुनोवा सीवी एक ब्रैंड नेम है, रोसुनोवा सीवी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, रोसुनोवा सीवी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन रोसुवास्टेटिन और क्लोपिडोग्रेल होता है, रोसुवास्टेटिन शरीर में कोलेस के लेवल को कम करता है और शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ाता है और प्लोपिडो ग्रेल खून को पतला करता है और शरीर की नसों में बलड के ठक्के को बनने से रोकने में मदद करता है प्लोपिडो ग्रेल खून को पतला रखता है जिसकी वजह से दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का जोखिम कम हो जाता है। रोसुनोवा सीवी कैपसूल शरीर में खून को पतला रखता है और शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे सिर्दर्ध होना, बदहजमी होना, शरीर में कमजोरी वधकान होना, नाक से खून आना, पेट से गैस निकलना, कब्ज होना और कुछ व्यक्तियों में दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़ा से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है। इसके अलावा रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़ा से शरीर की मासपेशियों में दर्द, जोडों में दर्द और कमर में दर्द आदी साइड इफेक्ट्स भी रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़ा से हो सकते हैं। अगर आपको रोसुनोवा सीवी कैपसूल को लेने के बाद शरीर की मासपेशियो या जोडों में बहुत तेज दर्ध होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षन रैब्डोमायोलिसिस के भी हो सकते हैं. रैब्डोमायोलिसिस एक ऐसी कंडीशन है, जिसमें मासपेशियों के टिश्यू डैमेज हो जाते हैं. मास पेशियों के टिशियू डैमेज होने की वज़से मास पेशियों से मायो ग्लोबिन नाम का एक प्रोटीन निकलता है जो ब्लड में मिल जाता है जिसकी वज़से किड्मी भी डैमेज हो सकती है वैसे रैब्डोमायोलिसिस होने की संभावना बहुत ही कम होती है लेकिन कुछ व्यक्तियों में रोसुनोवा सीवी कैपसूल की वज़े से रैब्डोमायोलिसिस भी हो सकता है अब हम डिसकस करेंगे की रोसुनोवा सीवी कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है की सलाह देते हैं रोसुनोवा सीवी कैपसूल की डोज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है अब हम डिसकस करेंगे की रोसुनोवा सीवी कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति की कोई सर्जरी होने वाली है या दांत निकलवाना है तो ऐसी स्थिती में डॉक्तर सर्जरी करने से या दांत निकालने से एक से लेकर दो सप्ताह पहले रोसुनोवा सीवी कैपसूल को बंद करने की सलाह दे सकता है इसलिए यदि आपकी सर्जरी होने वाली है या आपको दांत निकलवाना है तो आपको रोसुनोवा सीवी कैपसूल के बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली प्रोटॉन पंप इन्हिबिटर्स दवाईया जैसे इसोमेप्राजोल, ओमेप्राजोल, पैटोप्राजोल और रैबिप्राजोल आदी दवाओं के साथ रोसुनोवा सीवी कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसके अलावा दर्थ को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली नॉन स्टेरोडिल एंटी इंफ्लमेटरी दवाईया जैसे एसिकलोफने, डाइकलोफने, आइबुप्रोफेन और निंसुलाइड पर, कीमोफिलिया होने पर, ब्रेन हेम्रेस होने पर और लिवर की कोई बीमारी होने पर रोसुनोवा सीवी कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रोसुनोवा सीवी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।